नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल टूफेक्टी चीम में आपका स्वागत है आज कहा हमारा वीशा है होमेपैथिक मेडसीन होमेरस के सीम्टम सबसे पहले हम आपसे अन्रोज करेंगे एक लिए पर हमारे चैनल को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें बिल बटन दबान नह पदार्द डाजेस्टिफ फ्रूड अफ लाइव लावश्टर होमेरस होमेरस आसधी नमेकित लक्षनों के रोगियों के रोग को ठीक करने में उपयोगी है जैसे आपच्छ समध्य लक्षन यदि किसी रोगी को आपच्छ बोधन करना पच्छना डाइवेशिया हो गया हो हमेरस से रोगी को प्रियोग दाए डायत राता है और किसी रोगी के सीरी में दर्द हो रहा हो णह और करन पच्छों के लिए हमेरस आपच्छ बोधन करना लक्षना फैयंदे। गले से समझत लक्षन, रोगी के गले में दर्द हो रहा हो, तथा कच्चेपन का एहशास हो रहा हो, ठोस बलगम भी निकल रहा हो, तो इस पिकार के लक्षन उसे पिरिते, रोगी के रोग को ठीक करने के लिए होमिलस औस दिखोपयो करना रब्दायक होता है, अमासे तथा पेट से समझत लक्षन, रोगी के अमासे और पेट में दर्द होने लगता है, तथा जब रोगी भोजन कर लेता है, तो उसे दर्द से कुछ आराम मिलता है, भोजन करने के बाद दर्द से कुछ आराम मिलता है, इस पिरिते, रोगी के रोग को ठीक करने के लिए हो मेरा सौध्धी का परयोग करना विचीत होता है उल्टी से समध्धी लक्षन यदि किसी रोगी को उल्टी हो रही हो और उसके रोग को ठीक करने के लिए हो मेरा सौध्धी का परयोग करना चाहिए 2. शरीर के बाढ़ियम्हों समधि लग्षन Pर उसके रोगी को ठंड के करन शरीर मर Сबसकी रोगतिक करने के लिए होमेर सअधिक पह लुख करना चाहा है 3. खुजली से समधि लग्षन Pर उसके रोगी के करने लिए होमेरस अधिक पहूक करना उचीत होता है और दर्द हो रहा हो तो उसके रोग को ठीक करने के लिए होमेरस और दिक अपयोग करना चाहिए। खुजली से समति लक्षन यदि रोगी के सरीर के तचा पर खुजली हो रही हो और उसके रोग को ठीक करने के लिए होमेरस और दिक अपयोग करना उचीत होता है। व्रिद्धि एग्रेवेशन दूज से नीज आने के रूप के लक्षनों व्रिद्धि होती है। श्रमन गती करने से बुजन करने के बाद रूप के लक्षन नष्ट होने लगते हैं। शंबंत रिलेशन एथुजा और चेरियस सीपी आर्दी के कुछ गुर्यों की तुलना होमेला सौधि से कर सकते हैं। मातरा होमेला सौधि की छटी सकती का परियोग करना चाहिए। हम आगले वीडियो में किशिमात्पूर मिशेपर मात्पूजान कालियों के साथ आपके साने प्रसुत होंगे धन्यवाद।